Hey guys, welcome to our channel serial diary और मैं हूं आप सभी के साथ आपकी दोस्त और होस्ट गीतांजलि। वेल आप सभी के लिए आज मैं लेकर आई हूं आप सभी के फेवरेट शो से जुड़ी बिग अपडेट। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर शौर्य अनोखी कहानी के बारे में। वेल अगर आप भी शो को रेगुलर देखते हैं तो आपको बता दें कि शो का आने वाला ट्रैक आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वेल आप सभी शो के करंट ट्रैक से वाकिफ तो होंगे ही कि किस तरह से यहाँ पर जो है शौर्य अनोखी के बीच खट्टी मीठी लड़ाई हो चल रही है। लेकिन आपको बता दें अब बहुत जल्द यहाँ पर आप सभी को साजिशों का एक माहौल देखने को मिलेगा शो में। वेल आपने देखा ही कि देवी बिल्कुल भी अनोखी को पसंद नहीं करती हैं, तभी तो वो शौर्य की जिंदगी में शगुन को वापस ले आई हैं। लेकिन अब जब देवी को ये बात पता चलेगी कि शौर्य यानी कि जिसको जिनका बेटा शौर्य अनोखी को प्यार करता है शगुन को, तो देवी के होश तोड़ जाएंगे। लेकिन आपको बता दें देवी इतनी आसानी से शौर्य को अपने हाथों से जाने देने वाली नहीं है। और यहाँ पर अब जो है अनोखी को शौर्य से दूर करने के लिए देवी एक बड़ा कदम उठाती नजर आएगी और यहाँ पर ऐसे इंसान से हाथ मिलाएगी जो कि अनोखी को पसंद नहीं करता है। जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल सही सुना है। कहते हैं ना, दुश्मन का दुश्मन मित्र होता है, तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर देवी करने वाली है। अब यहाँ पर देवी जो है अनोखी के जीजा यानी कि विनीत विनीत से हाथ मिलाने वाली है और यहाँ पर अब अनोखी के खिलाफ साजिश रचने वाली है विनीत के साथ मिलकर। तो गाइस अब देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा शो की कहानी में कि विनीत और देवी मिलकर अब किस तरह से शौर्य अनोखी की इस लव स्टोरी में विलन बनते हैं और किस तरह से इन दोनों के बीच काफी ज्यादा प्रॉब्लम लेकर आते हैं। वेल आप सबको क्या लगता है हमें comment करके जरूर बताइएगा। अगर आप भी शो को लेकर अपने कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो आप हमें comment बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और शोज की हर अपडेट पाने के लिए बने रहिए हमारे साथ और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।